Animal Kingdom में आपने कई अलग-अलग बराइटी के एनिमल्स देख भी होंगे कुछ एनिमल्स बहुत जाइंट और वाइल्ड होते हैं एंचेंट टाइम्स के काफी सारे वाइल्ड एनिमल्स अब एक्सिंट हो चुके हैं लेकिन अभी भी elephant, camel, giraffe जैसे एनिमल्स इस प्लैनिट पे हैं पर क्या आप जानते हैं हमारे प्लैनिट पे पुछ ऐसे भी एनिमल्स हैं जो बहुत ज्यादा चोटे हैं इतने चोटे एनिमल्स हैं जिने आप हाथ में भी उठा सकते हैं कौन से एनिमल्स हैं जो बहुत चोटे हैं उनके बारे में हम आज इस वीडियो में देखेंगे लेकिन अब शुरू करने से पहले अगर आपने हमारी चानल आसकाई गुरू को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे फ्लीज सब्सक्राइब कर लीजे वकीटा वकीटा नाम का डॉल्फिन स्पीशिज है जब गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया में पाया जाता है इस फिश के बहुती रेव स्पीशिज है जिसका रंग बहुत कम लोग इसके बारे में जानते हैं इस फिश की एवरेज लेंग 55.4 इंचिज है पिग्मी माउस लेम्यूर पिग्मी माउस लेम्यूर एक प्रिमेट है और माउस लेम्यूर में सेकेंड स्पॉल स्पीशिज है एक अदल्फ पिग्मी माउस लेम्यूर का वेट सिर्फ 43 तू 55 ग्राम्स है यर 1993 में लेम्यूर माउस मनगासकर में डिसकावर हुआ था B-hummingbird, हमारे planet पे कई variety के birds दिखने मिलते हैं, उसी तरह ये सबसे चोटा B-hummingbird है, इस bird का weight 2.6 grams है और lens में 6.1 inches है, B-hummingbird दिखने में बहुत ही यूनिक है, bird के size के कारण ये world का सबसे smallest bird है, Atreus Can Shrew, क्या आपने कभी एक उंगली जितना छोटा एनिमल देखा है? सुनके हैरान रह जाएंगे कि एक उंगली जितना छोटा एनिमल भी होता है Atreus Can Shrew नाम का एनिमल वेट में सबसे छोटा एनिमल है इस एनिमल का ज्यादा से ज्यादा वेट सिर्फ 1.8 ग्राम होता है इस एनिमल की साइज छोटी होने के कारण warm climate में रहना पसंद करते हैं इसलिए ज्यादा तर Atreus Can Shrew यॉरोब, नॉर्थ अमेरिका और मलेशिया में पाया जाता है साइज छोटे होने के कारण ये quick moving animals है और इसका life spent सिर्फ 2 साल तक होता है पिग्मी रैबिट पिग्मी रैबिट नॉर्ट अमेरिकन रैबिट है ये रैबिट species में सबसे छोटे रैबिट है इस रैबिट का weight 375 तो 500 ग्राम्स है साइज में छोटा होने के कारण ये सबसे popular house pet है तो ये थे कुछ unique animals जो बाकी जानवरों से बहुत छोटे है अगले वीडियो में हम ऐसे ही कुछ interesting topics के साथ मिलेंगे और अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा जिसे like, share और subscribe ज़रूर कीजिए और अगले वीडियों तक के लिए अलविदा दोस्तों धन्यवाद